Hello friends, welcome back to Ritu's magic kitchen. आज मैं यहाँ पे आप सबके साथ कुक करूँगी। मैं यहाँ पे मटर का एक डिश बनाऊँगी जिसको बंगाली में घुगनी कहते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। देख लेते हैं इसके लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए। हमने सुबह ही मटर भिगो के रखे थे, अब हम इसको बॉईल करेंगे। हम मटर को कुकर में बॉईल करेंगे। तो मैंने यहाँ पे पानी, थोड़ी सी नमक, मैं इसको बॉईल होने के लिए रख देती हूँ और दूसरे स्टेप की तरफ बढ़ती हूँ। अब हम इसका इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। यहाँ पे मैं एक मीडियम साइज के आलू को ऐसे छोटे-छोटे स्क्वायर कट करके रखी हूँ। One and half tablespoon ginger garlic paste, one small onion paste, one small onion chopped, one small tomato chopped, two tablespoon coconut chop करके यहाँ पे मैंने रखा है, one tablespoon coriander leaves, one green chilli. Dry मसाले में मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वन टेबल स्पून जीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून गरम masala, half tablespoon Kashmiri red chilli powder, one tablespoon turmeric, salt as per your taste, थोड़ी सी जीरा और वन टेबल स्पून जीरा और लाल मिर्च का रोस्टेड पाउडर। मैंने जीरा को और लाल मिर्च को थोड़ी सी भून के उसको पाउडर बना के रखा है। इस रेसिपी को हम मस्टर्ड ऑयल में पकाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब मैं इसमें थ्री टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल को डालूंगी। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक पिंच हल्दी पाउडर डालूंगी और उसके बाद तुरंत ही मैं आलू को इसमें डाल दूंगी। आलू को हमें फ्राई करके ही कुक करना है। यहाँ पे मैं थोड़ी सी नमक भी डालूंगी और इसको हमें यहीं पे कुक करना है ना, तो इसलिए मैं इसको कवर कर दूंगी। आलू फ्राई हो चुके हैं, अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। अब हम यहाँ पे कोकोनट को फ्राई करेंगे।
कोकोनट को भी हम निकाल रहे हैं। उसी ऑयल में मैं एक सूखी लाल मिर्च भी डाल रही हूँ। हमारा सीटी भी लग चुकी है। जीरा, वन फोर्थ टेबल स्पून जीरा, चॉप्ड ऑनियन। यहाँ पे मैं ऑनियन का पेस्ट मिलाऊँगी। One and half tablespoon ginger garlic paste, one tablespoon जीरा powder, half tablespoon Kashmiri red chilli powder, half tablespoon turmeric powder, नमक स्वाद अनुसार। अब मैं इन सबको अच्छी तरह से मिलाऊँगी। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो भी फ्रेंड्स मेरे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक तो बनती है, एक लाइक कर दीजिए। यहाँ पे मैं चॉप टमाटर को मिलाऊँगी। हाफ टेबल स्पून गरम मसाला। मसाला फ्राई हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पे फ्राइड आलू को मिला दूँगी। वेपर रिलीज हो चुके हैं। अब मैं इस बॉइल्ड मटर को इसके अंदर मिला दूँगी। उसी कुकर को थोड़ी सी धो के मैं एक कप पानी भी इसके अंदर मिला दूँगी। तो लगभग बनी चुकी है, मैं अब इसको सर्व करने वाली हूँ। एक बात बताना तो मैं भूल ही गई, मेरी हर एक वीडियो का अपडेट पाने के लिए आप सब्सक्रिप्शन बटन के बगल में जो बेल आइकन होता है उसको भी क्लिक कीजिए। यहाँ पे मैं फ्राइड कोकोनट को मिला दूँगी। इसको हम ज़्यादा ड्राई नहीं करेंगे क्योंकि ये ऑटोमेटिकली कुछ देर बाद ड्राई हो जाएगी। अब मैं इसको सर्व करके दिखाऊंगी। कोई भी गरम सामान डालने के पहले हम ऐसे कांच के या पोर्सिलिन के बर्तन के ऊपर एक मेटल का स्पैटुला रख देंगे। उसके बाद मैं इसको सर्व करूंगी। अब मैं इस पर chopped coriander leaves, green chilli, हमने जो भुनी हुई मसाला भी यहाँ पे रखे थे, उसको हम इसके ऊपर छिड़क देंगे। ये जीरा और लाल मिर्च का रोस्टेड पाउडर है। रितु's मैजिक किचन में घुगनी बनके तैयार है।
आपको ये रेसिपी कैसी लगी, अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye.